एक बार फिर से स्वागत आपका अपने यूट्यूब चैनल गढ़वा क्लासेस में आज की क्लास में हम लोग देखने वाले हैं यूसपूल रिजल्ट सम कार्टेशियन प्रोडाक्ट जो की क्लास 11 का रिलेशन चैप्टर का सेकेंड लेक्चर है तो चलिए फर्स्ट प्रोपर्टी के बारे में बात करते हैं हम लोग फर्स्ट प्रोपर्टी क्या कहता है कि यदि A जो है B का सबसेट है A B का सबसेट है देन आपको प्रूफ करना है A X C is subset of B X C A X C is subset of B X C जहां C क्या है? Any set है C क्या है हमारा? कोई भी set है यह first result हम लोग देखने चल रहे हैं तो चलिए क्या कहेंगे आप लोग कि हम माल लेते हैं a, c जो है a, c वहां किसका element है तो a cross c का element है a cross c का element है for all a belongs to capital a and c belongs to capital c हमारा c कोई state है अब बताएगा इसका मतलब आप क्या कह सकते हो कि a capital a का सदस्य है element है और c किसका element है capital c का element है और condition क्या दिया है a is subset of b मतलब a के सारे element किस में है बच्चों b में है तो आप लिख सकते हैं क्या कि a belongs to b and c belongs to c कोई पूछेगा कि ऐसा कैसे लिख सकते हैं तो आप क्या कहेंगे a किसका subset है b का subset है अब देखिएगा यदि ऐसा हम लिख सकते हैं इसका मतलब ये भी लिख सकते हैं कि a, b किसका सदस्य हुआ b cross c का b cross c का अगर a, b से बिलॉंग करता है c, c से बिलॉंग करता है तो a, b sorry a, b कह रहे हैं a, c न a, c किसका element होगा b cross c का तो आप देख सकते हैं कि a cross c में हम लिए थे a, c और वही किसमें आ गया b cross c में इसका मतलब a cross c का सारा element किसमें है b cross c में है तो a cross c किसका सबसेट होगा b cross c का सबसेट होगा यह हमारा first property second result के पास हम लोग चलते हैं कह रहा है कि यदि a जो है b का सबसेट है a किसका सबसेट है b का सबसेट है और c d का सबसेट है तो आप प्रूफ कर दिजिए कि a cross c subset of b cross d फिर से आप क्या ले लेंगे माल लेते है a, c कोई element है किसका a cross c का हम इसका माल लिए इसका मतलब आप जा कह सकते हो कि a capital a का सबसेट है and c जो है capital c का सबसेट है अब बताई a किसका सबसेट है b का सबसेट है तो आप क्या लिख दोगे कि a is element of b and c d का सबसेट दिया हुआ है तो c is element of d कोई पूछेगा तो क्यों तो a सबसेट है b का और c सबसेट है d का हैसा हम लोग कह सकते है अब देखिएगा अब क्या कर सकते हैं यहां से अब आप क्या लिख सकते है a, c जो है वह किसका सबसेट हो जाएगा b cross sorry किसका element हो जाएगा b cross d का element हो जाएगा b cross d का element हो जाएगा a, c तो आपको वही प्रूफ करना था बताए जो a, a cross c में था वही b cross d में है मतलब a cross c के सारे element हमको किसमें मिलने वाले है b cross d में तो आप क्या लिख सकते हैं? Hence, A x C is subset of B x D. यह हम लोग लिख सकते हैं. अब चलते हम लोग third result के पास. मेरे ख्याल से कुछ result के बाद आप लोग खुद प्रूफ करने लाएंगे. First हो गया, second हो गया. चलते हैं, third के पास. A x B is equal to DIA हुआ है. A x B equals to given है B x A. A x B is equal to क्या दिया हुआ है? B x A. आपको प्रूफ करना है. आपको प्रूफ करना है. यहां से हमें पता होना चाहिए कि यदि A x B is equal to B x A है. तो A equals to क्या होगा? B होगा. चलिए देखिएगा. कैसे हम लोग प्रूफ करते हैं? यदि A, B हम लोग मालने हैं कि वह किसका element है? A x B का element है. ठीक है? तो A x B is equal to B x A है ना? तो इसका मतलब क्या हुआ? कि A, B किसका और भी element हो सकता है? तो B x A का भी element हो सकता है. अब बताइएगा. यहां से A, B अगर B का L, A x B का element है. इसका मतलब A, A का सदस्य है. और साथी साथ B जो है वह किसका सदस्य है? B का सदस्य है. और यहां से क्या रहा है? A capital B का सदस्य है. और यहां से क्या रहा है? B capital A का सदस्य है. आप देख सकते होंगे कि A A में है A B में है इसका मतलब A B का सबसेट है B B में है और B A में है इससे आप क्या कह सकते हो कि A जो है वह B का सबसेट है और इससे आप क्या कह सकते है कि B जो है किसका सबसेट है A का सबसेट है जब इस तरह से condition हमारे पास आता है कि a और a b का subset हो b a का subset हो तो इन दोनों मिल करके क्या बन जाएगा a और b क्या होते हैं equal होते हैं तो यह हमारा third condition हुआ third property हुआ अब चलते हम लोग fourth number के पास क्या कहता है a b का subset है then a cross a is subset of a cross b intersection b cross a यह हम लोगों को proof करना है a cross a और साथ ही क्या दियावा है a किसका subset है b का subset है तो माल लेते हैं कि a comma b जो है वह किसका element है a cross a का element है मतलब a cross a का element है इसका मतलब a और b दोनों किसमें belong करते हैं a में belong करते हैं for all a comma b belonging to a इसका मतलब आप क्या लिख सकते हो a belongs to a and a belongs to sorry b belongs to a अब a किसका subset है b का subset है a किसका subset है b का subset है है ना तो आप क्या लिख सकते हो a belongs to b या फिर यहां पर यही छोड़ दीजिए a belongs to a and b belongs to क्या कह दें b कह दें क्या तो a comma b किसका subset आ जाएगा a cross b का subset आ जाएगा ठीक है यहां से दो रास्ते आप इस तरीके से कह सकते हैं थोड़ा सा और आसान बनाते हैं ज्यादा लेंदी करने से अच्छा आप इसको ऐसे लिखिए a a का element है and b किसका element हम लिख सकते हैं b क्योंकि a किसका subset हुआ b का subset हुआ तो b को हम क्या मान लिए b से belong कर रहा है और यहा नंग क्या भी तो एडोनों a सेम है और दोनों b के subset है तो एक बार यहां पर हम b रख रहें और एक बार यहां पर बी रख रहें इसका मतलब यहां से क्या जाएगा a Belongs to b and b पिललॉंग्स टू क्या जाएगा a अब आप यहां से क्या कह सकते हैं यहां से कह सकते हैं कि a, b किस का सदस्य होगा तो b cross a का सदस्य होगा ठीक है ना ये दोनों काम करेगा a,b a cross b में भी है a,b b cross a में भी है और जब दोनों में है इसका मतलब क्या कह देंगे कि a,b जो है वह a cross b intersection b cross a में है ठीक है and यहाँ पर लगेगा यह होगा एंड यह भी हम लोग लिख सकते हैं तो यही हम लोग को प्रूफ करना था अब चलते हैं फोर्थ नमबर के पास स्वारी फोर्थ हमारा कम्प्लीट होता है फिप नमबर के पास पास्वा नमबर कर रहा है कि A x B union C is equal to proof कर दिजे A x B union A x C तो देखिए आप मान लिजे कोई भी A, B belongs to A x B union C ऐसा मान सकते हैं बिलकुल मान सकते हैं इसका मतलब क्या हुआ A, A का element है and cross के लिए क्या आएगा and B किसका element होगा B union C का element होगा यहां तक कोई दिकत नहीं होना चाहिए A किसका सदस्या है A का and यहां से क्या लिखेंगे bracket में थोड़ा साम लिखते हैं B belongs to B or B belongs to क्या होगा C union मतलब क्या होता है और अब इसको interchange कीजे तो A belongs to A ठीक है and B belongs to B ठीक न एक साथ बीच में और आया है फिर से इसका इसके साथ A belongs to A and B belongs to क्या लिखेंगे C अब बताइए यहां से क्या रहा है A कामा B belongs to A क्रॉस B ठीक है और यहां से क्या रहा है A कामा B belongs to A क्रॉस C ठीक और है और मतलब union और दोनों जगह A कामा B और A कामा B है तो A कामा B belongs to A क्रॉस B यूनियन A क्रॉस C यह हम लोग कह सकते हैं तो यह हम लोग को प्रूफ करना था थिवरम नमबर 5 में अब चलते हम लोग किस के पास? 6 के पास चली देखिए 6 नमबर सेम है यह हम आप पर छोड़ते हैं बस स्टार्ट आप लोग कर सकते हैं कि A कामा B element ले लिजेगा A क्रॉस B intersection C का फिर से आप open किजिएगा A A से belong करेगा and A क्लाइन देखिए हम लोग A belongs to A and B belongs to B intersection C A belongs to A and B belongs to B and B belongs to क्या हो जागा intersection है तो end आएगा C इसको आप फिर से इसको आप open किजिएगा just उपर वाले जैसा आप result ला सकते हैं चलिए चलते हैं 7th के पास 7th के पास चलते हैं हम लोग तो क्या कहेंगे 7th में देखिएगा A क्रॉस B माइनस C तो A कॉमा B को हम लोग मान लेते हैं कि A क्रॉस B माइनस C का सदस्य है इसका मतलब small A capital A का सदस्य है and small B किसका सदस्य है B माइनस C का सदस्य है यहां से आप क्या लिख सकते हैं capital A का सदस्य है and B small B का सदस्य है and B capital C का सदस्य नहीं है ठीक है अब थोड़ा सा देखिएगा distribute करते हैं A का सदस्य है and B B का सदस्य है यह किया and यह वला है फिर से A A का सदस्य है and B C का सदस्य नहीं है ठीक है ना अब आप लोग क्या कहेंगे यहां से कि सर A कॉमा B तो यहां से दिखाई दे रहा है कि किसका सदस्य है A क्रॉस B का सदस्य है जबकी यहां देखिए A कॉमा B जो है चुकी B C में नहीं है इसका मतलब यह A क्रॉस C का सदस्य नहीं है और अगर ऐसा दोनों जगे a, b दिख रहा है तो a, b is belongs to क्या कहोगे a cross b में तो है a cross b में तो है लेकिन नहीं है किसमे a cross c में यहां से सब्ट्राइक कर दीजिए a cross क्या लिख दीजिएगा c लिख दीजिएगा चिक है तो इस तरीके से आप इसका मतलब क्या है कि a cross b minus c किसका सबसेट हो गया a cross b minus a cross c का एक बर आप यहां से यहां पहुँचिएगा जब दोनों तरफ चले जाएंगे तो हमारा क्या हो जाएगा प्रूफ हो जाएगा तो reverse gear आप मार सकते हो नहीं मार सकते हैं क्या चलिए 8 number हम लोग देखते हैं 8 number कैसे होगा तो क्या कह रहा है a cross b intersection c cross d a cross b intersection c cross d किसके बराबर होना चाहिए a intersection c cross b intersection d तो मान लिजिए कि a कामा b जो है वह किस से बिलांग कर रहा है a cross b intersection c cross d से इसका मतलब a कामा b दोनों में है a cross d में भी है and a कामा b जो है वह c cross d में भी है छिख है दोनों में है clear अब यहां से क्या आप कह सकते हो कि sir a belongs to a and b belongs to b होगा and a belongs to c and b belongs to क्या होगा d हो बिलकुल कह सकते हैं अब चलिए इसके बाद आप क्या कह सकते हो थोड़ा सा replacement कीजे तो a belongs to a and इसको यहां पे ले आईए सब जगह तो and ही है तो a belongs to c क्यों ऐसा हम किए क्योंकि a intersection c मतलब a intersection c में होगा यह समझ में आना चाहिए हम लोको and यहां पे b को इस जगह ले आईए तो b belongs to b and b belongs to क्या कर दिजे d कर दिजे अब देखे आगे आप लोग क्या करेंगे यहां से कि sir a belongs to a में भी है और c में भी है तो a intersection c में है and क्या कहेंगे यहां से b belongs to b intersection d अब क्या कहेंगे कि sir a, b जो है वह किस से belong करेगा तो a intersection c cross b intersection d आप reverse में भी जा सकते हैं इसमें element ले लिजेगा और इसी तरह से सफलिंग करके यहां तक पहुँच जाएंगे तो यह वाला और यह वाला दोनों क्या आ जाएंगे बराबर आ जाएंगे है ना यह दोनों बराबर आ जाएंगे same आप 9 को कर सकते हैं 9 हम लोग discuss करने वाले नहीं है just क्या है a cross b intersection b cross a है तो a intersection b cross b intersection क्या होगा c होगा अब चलिए हम लोग थोड़ा सा 10th number देख लेते हैं कौन सा देखने चल रहे हैं 10th number यह भी सायद मेरे ख्याल से आपको कर लेना चाहिए a cross b equals to a cross c यदि दिया हुआ है देन आपको प्रूफ करना है कि b is equal to क्या होगा c होगा तो मान लिजे कि a cross b is equal to a cross c है तो a comma b belongs to अगर हम a cross b लेते हैं तो a comma b belongs to आपको क्या लेना होगा a cross c लेना होगा यहां से आप क्या कहेंगे कि a a का सदस्य है और b किसका सदस्य है b का सदस्य है यहां से क्या कहेंगे कि sir a a का सदस्य है and b किसका सदस्य है c का सदस्य है आप देख सकते हैं b b में भी है और b किसमें है c C में है तो BC का सबसेट हो गया ठीक एक बार उल्टा कर दीजिएगा आप A,C माल लिजिएगा A,C से तो जब ऐसा आ जाएगा हमारे पास BC का सबसेट है और CB का सबसेट है तो आप लोग क्या लिख सकते हैं B equals to कितना लिख सकते हैं, C लिख सकते हैं, बिलकुल लिख सकते हैं, चलिए, अब हम लोग थोड़ा सा, आगे बढ़ते हैं इसमें, relation दी देखना है हम लोग को आज, relation का basic definition हम लोग देखेंगे, और उसके बाद अगले class में हम लोग relation को खतम भी करेंगे, चिक है, तो एक और देखिएगा, यदि, if, note में, लिख लिजेगा इसको, if, in elements, in elements are common, in, set A and set B, हमारे पास दो set है, set A है, और set B है, जिसमें N element common है, तो आप क्या कहेंगे, then, N square elements are common, are common in A cross B and B cross A, A cross B and B cross A, ठीक है न, तो A cross B और B cross A में N square elements होंगे common, अगर A और B, दो sets हैं आपके पास, और उन दोनों set में N element common है, तो A cross B लिजेगा और B cross A लिजेगा, तो उसमें कितने elements common होंगे, N square elements common होंगे, एक question है, number of elements in A दिया हुआ है, आपको, 5 दिया हुआ है, number of elements in B दिया हुआ है, यह 6 दिया हुआ है, number of elements in A intersection B जो है, वह कितना दिया हुआ है, तो 3 दिया हुआ है, आपसे question पूछ रहा है, number of elements in A cross B, A cross B में कितने सदस्य होंगे, पाला, दूसरा पुछ रहा है, A cross B cross A में कितने element होंगे, और 3 आपसे पूछ रहा है, कि number of elements in A cross B intersection B cross A, intersection मतलब आप समझते होंगे, कि क्या होता है, common होता है, तो A में 5 सदस्य है, B में 6 सदस्य है, A intersection B में 3 सदस्य है, इसका मतलब A और B में कितने सदस्य common है, 3, तो बताएगा, number of element in A cross B क्या होता है, number of element in A into number of element in B, जो कि कितना आएगा, 5 into 6, that is equal to 30, यहां इसका भी result कितना आएगा, 30 B cross A का, अब चलिए 3rd में आते हैं, number of element in A cross B, इसका क्या हो जाएगा result, तो N square, N क्या था common, 3, तो कितना का square, 3 का square, 3 का square, that is कितने elements, A cross B और B cross A में common होंगे, तो 9 element common होंगे, इस property को भी दिमाग में रखिएगा, अब चलिए हम लोग देखने चलते हैं, relation, relation, relation को हम लोग क्या कहते हैं, संबंध, ठीक है, एक बार set पढ़े, set के बाद relation, और relation के बाद function, ठीक है, set अगर नहीं clear होगा, तो relation नहीं clear होगा, relation clear नहीं होगा, तो special kind of relation ही function कहला आता है, function नहीं clear होगा, और function clear नहीं होगा, तो पूरा का पूरा class 11, तो उस दिकत से बचने के लिए हम लोग क्या देखने चल रहे हैं सबसे पहला चीज क्या देखने चल रहे हैं रिलेशन ठीक है तो यदि A और B आपके पास दो नॉन इंपटी सेट हैं A and B are two non-emputy सेट नॉन इंपटी सेट A और B क्या है दो नॉन इंपटी सेट है A and B are two non-emputy सेट देन और रिलेशन आर देखिएगा देन और रिलेशन आर रिलेशन सेट का नाम क्या है आर कहां से कहां from A to B मनें A का रिलेशन B के साथ अगर B to A होता तो B का रिलेशन किसके साथ बात कर रहे होते A के साथ तो रिलेशन R from A to B is subset of वो subset होता है subset of A cross B subset of A cross B तो यदि A का रिलेशन आफ सेट B के साथ देखने जा रहे हैं तो जो भी रिलेशन आएगा वह रिलेशन क्या आएगा R यदि वो रिलेशन आएगा कौनसा रिलेशन आएगा R तो R किसका subset होगा, A cross B کا subset होगा, R किसका subset होगा, A cross B کا subset होगा तो क्या कहोगे, R is relation from A to B देन इसका मतलब क्या कहेंगे आप लोग इसका मतलब क्या कहोगे R सबसेट होगा किसका सबसेट होगा A क्रोस B का यदि कोई कहता है कि B to A R जो रिलेशन है वह B to A है तो R किसका सबसेट होगा B क्रोस A का सबसेट होगा ठीक है उसके बाद आप ये अगर आपसे कोई कहता है कि A, B ठीक है नए A, B क्योंकि A x B में क्या आते हैं ordered pair आते हैं क्या आते हैं ordered pair याद किजिएगा पिछले class से A x B में क्या आते हैं ordered pair तो अब चुकि R A x B का subset है और R कौन सा set है relation set है तो यदि आपको दिया है कि A, B belongs to R मने R के एक सदफ से हैं then आप क्या कहोगे A related to B क्या पढ़ेंगे A related to B याद रखिएगा A, R, B मतलब A is related to B और यदि आपसे कहता है कि A, B belong नहीं करता है R से इसका मतलब आप क्या कहेंगे A does not belong to sorry A is not related to B A जो है वह B से related नहीं है A, B से related नहीं है A कब B से related है जब A, B जो है वह किसका सदस्य है R का सदस्य है relation क्या होता है तो कोई भी relation सेट दो सेट के बीच में होता है कोई भी relation किसके बीच में होगा दो सेट के elements के बीच में होगा और वह relation सेट किसका सबसेट आता है तो A क्रोस B का सबसेट आता है यदि A to B relation है और अगर B to A relation होगा तब किसका सबसेट होगा बी क्रॉस एका सबसेट होगा चिक है अब थोड़ा सा ध्यान दिजेगा चौथा बात हम लोग देखने चल रहे हैं बताईए फूर्थ नमबर फाई जो है वह सबसेट है कि नहीं एक रॉस बी का तो बिलकुल सा नल सेट सबका सबसेट होता है नल सेट सबका सबसेट होता है तो फाई क्या कहलाया हिंस फाई इस वाइड और इंपटी रिलेशन इंपटी रिलेशन ये कैसा रिलेशन है empty relation है कहां से कहां from A to कहां B A से लेकर कहां B की तरफ phi कैसा relation है word relation है तिस चीज़ को दिमाग में रखेंगे लोग confused है जाते हैं कि क्या phi relation होगा कि नहीं होगा ठीक है चौथी बात हो गई हमारी अब पाच्वाँ बात देखने चलते हैं माल लिजे कि A में P elements है B में कितने elements दिये हुए है Q तो आप बताएगा यहां से A क्रोस B में कितने elements होते थे तो सर दोनों का product P into Q तो अब बताएगा A क्रोस B के कितने subsets possible है number of subset of A क्रोस B number of subsets of A क्रोस B कोई भी set का subset यदि कोई set में N element हुआ करते थे तो उसमें कितने subset होते थे 2 पावर N तो A क्रोस B में कितने element है P Q तो इसके किसके subset होंगे 2 पावर P Q यदि 2 पावर P Q subsets है तो अब ध्यान दिजेगा R relation है A to B का तो R किसका subset है A क्रोस B के तो A क्रोस B के कितने subset है P 2 पावर P Q तो A का B के साथ कितना relation हो सकता है तो जितने subset possible है उतने ही relation हो सकते है तो क्या कह सकते है Hence number of relations number of relations from A to B या फिर कोई कहे B to A दोनों बात सेम है Is कितना हो जाएगा 2 पावर P Q ये भी दिमाग में रखेंगे यदि A में P element है B में Q element है तो A से B की तरफ या B से A की तरफ कितने रिष्टे possible है 2 पावर P Q relations possible है 2 पावर P Q relations possible है अब सेट का थोड़ा सा representation हम लोग देखने चल रहे हैं तो तीन तरीके से सेट को हम लोग सारी सेट का रिलेशन को represent करेंगे पाहला तो हो गया रोस्टर फॉर्म फरस्ट क्या हो गया रोस्टर सेकेंड क्या हो गया सेट बिल्डर फॉर्म और थर्ड एरो डायग्राम से एरो डायग्राम से इन तीन तरीके में किसी तरीके से हम लोग सेट को दिखा सकते हैं इसमें कैसे दिखाते हैं तो ओर्डर्ड पेर के रूप में कैसे सेट ऑफ ओर्डर्ड पेर के रूप में सेट ऑफ ओर्डर्ड पेर के रूप में अभी हम एक्जामपल भी देखेंगे सेट बिल्डर फॉर्म में कैसे लिखते हैं तो relation R is equal to all those A, B such that A belongs to A and B belongs to B क्योंकि A से B की तरफ अगर relation है तो and यहाँ पे क्या लिखते हैं हम लोग condition देदे हैं जो भी condition है A और B के बीच में जो भी संबंध है वो इस जगा पर लिखते हैं यहाँ पे हम लोग संबंध को लिखते हैं संबंध मतलब क्या होता है relation को लिखते हैं बने relation का definition लिखते हैं, परिभासा लिखते हैं relation का, क्या लिखते है relation का, परिभासा definition, ठीक है, तो इस चीज़ को दिमाग में रखेगा, ये कौन सा form हुआ, set builder form, और arrow diagram में, यदि A से B की तरफ relation है, तो यहाँ A बनाएंगे, यहाँ B बनाएंगे और इस तरह से matching करते हैं, ये कौन सा diagram हुआ, arrow diagram, तो तीन तरीके से आप relation को क्या कर सकते हो, represent कर सकते हो, ठीक है, हम देखते हैं, तीनों पर एक-एक question कार लेते हैं, ठीक न, एक question दिया एक set A given है, A is equal to minus 2, minus 1, 0, 1, or 2, ठीक है, और एक set B दिया हुआ है, 0, 1, 4, 9, ये दो set दिये हुआ है, और एक relation भी दिया हुआ है, देखें, यह रोस्टर form में है, minus 2,4, minus 1,1, 0,0, 1,1, and 2,4, ठीक है, ये relation given है हम लोग को, पहला question कह रहा है, so that, so that, R is relation from A to B, R is relation from A to B, और second question, आपको find out करना है, ये second question अभी छोड़िए, वो हम लोग नहीं देखें, कुछ देर में हम लोग उसको देख लेंगे, second question को, ठीक है न, चलिए, अभी तो तो relation का definition, आपको कह रहा है, so that, R is relation from A to B, तब क्या कहोगे आप, देखिएगा, R का first element को देखिए, relation है A to B, मने A cross B का सबसे ठोना है जहें ये, first coordinate को आप देखिए, first coordinate minus 2, minus 1, 0, 1, or 2, इसी में से आए हैं, मतलब पहला coordinate A का है, और second coordinate 4, 1, 0, 1, 4, तो 4, 1, 0, 1, 4, second के ही आए हैं, इसका मतलब क्या कहोगे, R जो है, वह subset है किसका, A cross B का, R किसका subset है, A cross B का, इसका मतलब क्या होगा, R जो है, वह relation है A to B, और आप क्या लिख सकते हैं, इस तरह से, minus 2 related to 4, minus 1 related to 1, 0 related to 0, 1 related to 1, 2 related to 4, क्योंकि यह सब किसके सदस्य हैं, relation के सदस्य हैं, ठीक है, चली एक चीज और देख लेते हैं, उसके बाद थोड़ा समझा आएगा, कोई भी relation का domain, range, और co domain क्या होता है, फिर question हम लोग देखेंगे, domain, range, और co domain, co domain, चीख है, तो माल लीजे, कि r relation है, देख लिजेगा, let r is relation, r is relation, from a to b, from a to b, r कोई relation है, a to b कोई relation है, इसका मतलब क्या हुआ, r सबसेट होगा, a cross b का, ठीक, तो r अगर सबसेट है, a cross b का, तो domain क्या होता है, first coordinate, set of, first coordinate, first coordinate of r, इसको हम लोग, input भी बोलते हैं, domain को, domain को हम लोग क्या बोलेंगे, आगे चलके जब function पढ़ेंगे, तो input बोलेंगे, ठीक है, function जब पढ़ेंगे, तो input बोलेंगे, range क्या होता है, तो set of, second coordinate, set of, यह first coordinate था, second coordinate का set जो बनेगा, किसका, r का, वो क्या कहला आएगा, range कहला आएगा, इसको हम लोग बोलते हैं, function में आगे चलके बोलेंगे, output, function में क्या बोलेंगे, output, और co-domain क्या होता है, तो relation a to b है, तो simply set b जो है, वो क्या कहलाता है, co-domain, अगर relation b to a होता, तो set a क्या हो जाता, co-domain हो जाता, तो अभी जो हम लोग एक question देखे थे, उस question में, जैसे relation का definition क्या दिया होता, relation क्या दिया होता, वहाँ से आप domain और ring छोड़ा सा जानने की कोशिश किजिएगा, previous question में, आर क्या दिया होता हम लोगों को, तो आर दिया था, minus 2,4, minus 1,1, उसके बाद 0,0,1,1,2,4, 0,0,1,1,2,4, ठीक है, set a और set b भी दिया होता, question में, तो उसको छोड़िये, आगे हम लोग देख लें, को domain का बात कर लेंगे, तो domain क्या होगा, अच्छा, domain को लिखते कैसे हैं, तो d, o, m, और bracket में r लिख देते हैं, इसको क्या पढ़ते हैं, domain of r, range को कैसे लिखते हैं, r, a, n, g, e, range, r, और core domain को पूरा आपको लिखना होगा, तो domain को dom r, और range को range r लिख सकते हैं, तिस question में अगर आपसे पुछता, कि domain बताईए relation का कितना होगा, तो domain क्या होता है, set of first coordinate, तो एक set बनेगा, किसका set बनेगा, first coordinate का, तो first coordinate, minus 2, minus 1, 0, 1, or 2, बना दीजिए, minus 2, minus 1, 0, 1, और क्या है, 2 है, तो यह हमारा क्या बना, domain, अब हमसे पूछ देगा, कि range क्या होगा, range क्या होगा r का, तो range set of second coordinate, तो बनाईए set second coordinate का, 4, 1, 0, 1, 4, तो 4, 1, 0, 1, 4, repeat नहीं करता है set में न, तो यह हमारा क्या कहलाएगा, range कहलाएगा, तो दिमाग में रखिएगा, चलिए अगला question की तरफ हम लोग बढ़ते हैं, जल्दी से, एक question है, r equals to दिया हुआ है, all those a, b such that, a belongs to a, and b belongs to b, चिक है, यह question को change करते हैं थोड़ा सा, easy question लेते हैं पहले हम लोग, a equals to the i, 1, 2, 3, 5, एक set दिया हुआ है, और b equals to the i, 4, 6, और 9 दिया हुआ है, है न, और r का definition दिया हुआ है, all those a, a, b such that, a belongs to a, b belongs to b, चिक है, and, a minus b is odd, a minus b क्या आना चाहिए, odd आना चाहिए, यह रिखे, यही है main relation का definition, वहीं definition छुपा हुआ हुआ, main चीज़े, यह जिसको पढ़ना आ गया, उसको relation में कोई दिकत नहीं होगा, पहला, relation लिख दीज़े, आप लोग की relation क्या दिया हुआ है, और दूसरा, वही domain बता दीजे, range बता दीजे, co domain बता दीजे, है न, domain बता दीजे, range बता दीजे, co domain, चलिए देखने चलते हैं, कैसे करेंगे इस question को, तो सबसे पहला, all those a, b such that, a और a, a का सदस्य है, b, b का सदस्य, a minus b odd होना चाहिए, पताइए, a minus b odd होना चाहिए, a किसमें से आएगा, capital a में से, क्योंकि relation a cross b, a to b relation है, relation क्या है, b है, मने first coordinate हमेशा, किसमें से आएगा, a में से, और b किसका सदस्य है, capital b का, तो second element किसमें से आएगा, b में से, अब, जो first coordinate और second coordinate का difference है, वो कैसा number है, odd number, बताइए, किन दो number का difference odd होता है, तो एक even, और एक odd number का difference odd होता है, जैसे five में से four घटाएंगे, तो one आएगा, seven में से four घटाएंगे, तो three आएगा, six में से four घटाएंगे, तो two आएगा, जो even है, seven में से five घटाएंगे, तो even आएगा, मतलब even minus even, even होता है, odd minus odd भी even होता है, लेकिन even minus odd रहे चाहे, odd minus even रहे, करके result क्या आएगा हमारा odd आएगा अब चली a to b है तो r हम लोग लिख रहे हैं पाला relation का element अगर one ले लेते हैं तो one का difference किसके साथ आएगा odd आएगा तो even number के साथ इसमें even कौन कौन है 4,6 तो एक बार 4 के साथ ले लिजे और एक बार किसके साथ ले लिजे 6 के साथ देख लिजे a minus b odd आना चाहिए one minus four is minus three one minus six is minus five one का काम हो गया two even है तो two का combination किसके साथ बनेगा odd के साथ तो b में odd कौन है nine तो two कौमा क्या होगा nine उसके बाद three odd है odd का condition even के साथ बनेगा combination तो three कौमा four उसके बाद three कौमा six चलिए five मेरा क्या है odd है तो odd का फिर से किसके साथ बनेगा even के साथ five कौमा four और five कौमा six तो यह होगे हमारा relation लिखा गया यह कौन सा form था roster form यह कौन सा form था set builder form set builder form में main चीज यहां दिखाई दे रही है अब हमसे पूछ रहा है domain domain क्या होता है first coordinate तो देखिए first coordinate लिखे dom r domain of r is equal to set of first coordinate one यहां भी one two three two three फिर three आया repeat हो रहा है फिर five यह हो गया domain one two three five मतलब set a ही आगया domain उसके बाद range r r का range अपको अगर चाहिए तो second coordinate four six nine और इधर भी four six nine में सी आ रहा है यह क्या बनेगा four six nine अगर आपसे कहता है co domain क्या पुछता है co domain बता दीजिए r का तो यह set b होता और set b क्या है four six nine है तो इस तरह से आप इसका domain range और क्या बता सकते हैं co domain बता सकते हैं ठीक है next question हम लोग देखें चले next question के तरह हम लोग चलते हैं अगला question क्या है तो r is equal to x, x cube all those x, x cube लिया हुआ है x is prime number less than x is prime number less than 10 यह less than का symbol हम पूरा नहीं लिख रहे हैं less than कितना 10 अब बताई एक प्राइम नंबर वही चीज़ है कि our relation बताई कौन सा है गा रोस्टर फॉर्म में domain बताई यह range बताई है ना चलिए गा एक क्या सकता है प्राइम नंबर less than 10 क्या हो सकता है उसके बाद three हो सकता है four five हो सकता है six seven हो सकता है eight हो सकता है नहीं, 9 हो सकता है नहीं, 10 हो सकता है, एकर यही प्राइम नंबर है, तो relation क्या है, six है, किसका, तो x, x cube, x अगर आपका two है, तो x cube क्या आएगा, eight, x अगर three है, तो x cube क्या आजाएगा, 27, x अगर five है, तो यह कितना आजाएगा, 125 एक सगर आपका 7 है तो सच्चों कठाइस और छो 343 यह आजाएगा यह आपका रिलेशन आ गया किस फॉर्म में रोस्टर फॉर्म में आपसे क्या पूछा था डोमेन आर पूछा था डोमेन आर अगर हमसे पूछा था फॉर्स्ट कॉडिनेट 2 3 5 7 यहीं सब क्या है डोमेन है अगर हमसे पूछा है रिलेशन का रिलेशन का रिलेशन बताईए तो यह सेकेंड कॉडिनेट 2 सॉरी 2 करें 8 27 125 एं 343 यह क्या कहलाएगा हमारा रिलेशन कहलाएगा चिक है अगर इसी क्वेस्टन को कहता कि एरो डाइग्राम में दिखाईए तो इस क्वेस्टन में थोड़ा से एरो डाइग्राम वाला संभव नहीं है हम एक दूसरा क्वेस्टन ले लेते हैं एक सेट दिया वाई 1,2,3,4,5 यह एक सेट है और डेफिनिशन दिया वाई का आज एक सबसेट है किसका सबसेट है का सबसेट आने वाला है तब आपसे क्या पूछ रहा है कि और का डेफिनिशन देना ओगा ना भाई साब देना होगा तो आर जो है वो सारे एक्स कॉमा आइस हैं शुच य जो है टू एक्स माइनस 3 है टू एक्स माइनस कितना है थ्री है क्लियर चलिए अब सबसे पहले तूम लोगो सोग एलेशन लिखना होगा, तो बताएगा, एक तरफ X ले लीजे और एक तरफ Y is equal to कितना लेना है 2x-3 पहले तो यह बनाना होगा हमको टेबल तियार करना होगा x क्या हो सकता हमारा 1 हो सकता है 2 हो सकता है 3 हो सकता है 4 हो सकता और 5 हो सकता है जब x1 है जब x1 है तो y का value कितना हैगा 2 into 1 minus 3 that is equal to minus 1 क्या minus 1 चुकी a to a relation है तो x भी a में से आना चाहिए और y भी किसमें से आना चाहिए x, y दोनों किसमें से आने चाहिए a में से आने चाहिए तो यहाँ कितना रहा है minus 1 यह नई belong करता है a से इसका मतलब यह combination सही नई है 1 नई लेंगे हम लोग उसके बाद 2 तो 2 into x के जगा 2 minus 3 तो 4 minus 3 1 आएगा 1 है belongs to a यह लेंगे हम लोग उसके बाद 3 तो 3 sorry 2 into 3 minus 3 6 minus 3 is 3 belongs to a यह भी लेंगे हम लोग उसके बाद 4 तो 2 into 4 minus 3 तो 4 to 8 minus 3 5 belongs to a यह भी लेंगे हम लोग और उसके बाद 2 into 5 minus 3 10 minus 3 7 यह a में नहीं आप देख सकते हैं तो यह हम लोग नहीं लेंगे ख्यर अब relation क्या आगे हमारा यहां से relation आगे यह तो नहीं बना relation 2 का relation किसके साथ बन रहा है 1 के साथ बन रहा है 2 comma 1 उसके बाद 3 का relation 3 के साथ बन रहा है उसके बाद 4 का relation 5 के साथ बन रहा है और कोई relation नहीं बन रहा है ठिक यह relation निकालना था domain निकालना था तो बताईए domain r का कितना आएगा first coordinate 2,3,4 2,3,4 यह क्या आगया domain हम से क्या पुछा था अगला range पुछा है second coordinate 1,3 और कितना 5 तो यह कितना हो जाएगा range हो जाएगा तो इस तरही से आप question को कर सकते हैं चिखना अगले class में हम लोग binary relation देखेंगे अरसवर काम करके chapter का dind करेंगे तब तक के लिए हसते रहें मुस्कुराते रहें खेलते रहें